हेलो दोस्तों, welcome to unique online guru channel. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम आप लोगों को टैली में ट्रेंड करेंगे। टैली में सिर्फ ट्रेंड नहीं करेंगे, एक्सपर्ट बना देंगे। ठीक है, तो आप लोगों को टैली मैंने कहा था कि मैं आप लोगों को शुरू से सिखाऊंगा कि how to install a Tally into a desktop और लैपटॉप। टैली को कैसे इंस्टॉल करना है डेस्कटॉप और लैपटॉप में। ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले आप लोग कोई भी ब्राउज़र ओपन करेंगे जो आप लोग यूज़ करते हैं। जैसे कि हम इस समय क्रोम यूज़ कर रहे हैं तो हम क्रोम ओपन करेंगे। उसमें ऊपर यहाँ एड्रेस बार पे जाएंगे, वहाँ पे लिखेंगे www.google.com। ठीक है, उसको लिखने के बाद इंटर कर देंगे। इंटर करने के बाद जब गूगल का होम पेज ओपन हो जाएगा तो वहाँ पे हम सर्च करेंगे टैली ERP 9 download. ठीक है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि सजेशन में आ गया है। तो सजेशन में जैसे ही आया टैली ERP 9 download, तो पहले वाले पे क्लिक करेंगे लिंक पे, और फिर जब वो पूरा पेज ओपन हो जाएगा तब उसके बाद भी पहले वाले लिंक पे क्लिक करेंगे जिसमें लिखा है download tally.ERP9, Tally server 9 and Tally developer 9। ठीक है, इसको क्लिक करने के बाद जैसे ही ये पेज ओपन होगा तो देखिए आप लोग को लिखा है इंस्टॉल now download. तो आप इन दोनों में से किसी पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो ठीक है, तो मैं क्लिक कर रहा हूँ इंस्टॉल now पे। इंस्टॉल now पे क्लिक करने के बाद देखिए एक क्रोम मैसेज दे रहा है कि this file type of file can harm your computer. तो इसको हम कीप करेंगे, डिस्कार्ड नहीं करेंगे। डिस्कार्ड करने का मतलब है कि जो डाउनलोड है वो कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, तो कीप करेंगे। कीप करने के बाद देखिए 3.5 MB का एक सेटअप जो है वो डाउनलोड हो गया है टैली में। इसके लिए आप दो चीज़ करेंगे, एक यहाँ पे आ जाएंगे, राइट हैंड साइड कॉर्नर में देखिए नीचे शो ऑल लिखा है, या तो इसको क्लिक कर लेंगे या फिर क्रोम में ही ये तीन डॉट बने हैं उसको क्लिक करके डाउनलोड्स पे चले जाएंगे। ठीक है, जैसे ही डाउनलोड्स में जाएंगे तो यहाँ पे सेटअप आपको पहले ही दिख जाएगा, नंबर 1 पे ही है। इसमें हम क्लिक करेंगे setup2.exe पे। ठीक है, इसमें जैसे ही क्लिक करेंगे तो तुरंत एक मैसेज आएगा, वो पूछेगा कि आप इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना चाहते हैं कि नहीं, तो हम कहेंगे यस। ठीक है, उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आपका ये टैली ऑनलाइन इंस्टॉलर ओपन हो जाएगा। इसमें आपको कुछ चेंजेस नहीं करने हैं, एड्रेस वही सब छोड़ देना है, सिर्फ सीधे आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। तो इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे और चाहे तो आप ब्राउज़र मिनिमाइज़ कर दें। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद फिर टैली आपका इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा।
ठीक है, जैसे ही आपका टैली ERP 9 download हो जाएगा, इंस्टॉल हो जाएगा, उसके बाद तुरंत ही आपका ऑनलाइन इंस्टॉलर जो है वो एक मैसेज देगा जिस नीचे डन। तो जैसे ही आप डन करेंगे आपको कुछ नहीं करना है, सेटअप इंस्टॉल हो जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा सब। उसके बाद डेस्कटॉप पे अपने आप एक आइकन क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, और आइकन जब ओपन होगा, ओपन होने के बाद आप लोगों का एक टैली का ऐसा सिंपल इंटरफेस ओपन होगा जिसमें licensing operation, login as remote Tally, work in educational mode और क्विट, ये चार ऑप्शन लिखे होंगे। ठीक है, आज के लिए thank you. कल हम लोग इसके आगे सीखेंगे।